लगातार हमलावर हैं दिल्ली से जो रिपोर्ट से आम ले आई है वो आपको दिखाते हैं पहलू केस पर सीम का बड़ा बयान टोल टेक्स माफी को बताया बीजेपी का सियासी स्टंट सीम ने सतीश पूनिया को कहा मुल्ला लिल्ली दोरे पर पहुंचे सीम गहलोत बीजेपी पर लगातार हमलावर हैं वो द्वार को जहां कश्मीर और लोकतांतरिक मुल्यों पर बीएम मोदी और बीजेपी को खेरा तो आप प्रदेश बीजेपी पर हमलावर नजर आए पहलु खान मामले में हाई कोर्ट के फैसले पर गहलोत ने पीजेपी पर गंभीर आरोप लगाते वी कहा कि वसुंद्रा सरकार ने असली मुद्रिम को बचाने के लिए पहलु परिवार को फंसाने की कोशिश की सीयम ने केंदर सरकार पर भी आरोप लगाया सीयम ने कहा कि माब लेंचिंग से जुड़ी फाइल को ग्राम अंत्राले ने अटकार रखा है एक तरब जहां बीजेपी स्टेट हाइवे पर तोल्टेक्स के मामले में चक्का जाम की तयारी कर रही है तो वहीं के अलोत ने वह सुंद्रा सरकार के इस फैसले को चुनावी स्टंट बता रहे है जो प्रामिट का रहे हैं उनका टोल टेक्स माम करें तुक क्या था अगर सहिगारी खजाने का सिर्फ सवाल होता तो मैं फिर भी उसको टोलेर करता तो एक बार माली कर दिये सहिगारी पर सियम के लोत ने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीष पुनिया पर भी हमला बोलते वे कहा कि वे नए ने मुल्ला है इसलिए ज़्यादा बयानवाजी कर रहे हैं सतीष पुनियारी को भी वक्त लगेगा समय देवी बाते वो नए ने मुल्ला है ने ने वो भी ने मुल्ला हो तब वो जोड़ से बाग देता है तो उनकी इसलिए बनी हुई है उनको अभी अमी साजी ने ने मोदी जी के शारे हैं कि क्यों हमारे आरेसेल पर, बीजेपी पर, अमिसारी पर, मोधी जी पर टेक हो रहा है रात्तान मुक्यमदी के द्वारा, रात्तान मुक्यमदी टागिर बना के ही आप गो रातिती करनी है, यह विशेश उनको काम सपा गया हूँ आलांकि जब सीम से हाल ही में हुई सतीश पूरिया से मुलाकात पर सवाल किया गया, तो सीम ने कहा कि वे शिष्ट अचार के नाते, वक्त वक्त पर विरोध्यों से भी मिलते रहते हैं, और यही राजस्तान की संस्कृती है दिल्ली सजी मीडिया के लिए मनोहर विश्णोई की रिपोर्ट